सामाजिक कार्यकर्ता मनोज जारंगे ने मराठा आरक्षण पर अल्टीमेटम दिया है। उन्होंने कहा कि 24 दिसंबर तक अगर मराठा आरक्षण की मांग पूरी नहीं हुई तो वो उन नेताओं के नामों का खुलासा कर देंगे जो ओबीसी आरक्षण पर सियासत करते हैं। उनकी इस चेतावनी से सबसे ज्यादा परेशान शिंदे सरकार है। क्या है पूरी खबर, देखते हैं इस रिपोर्ट में।
महाराष्ट्र में मराठा आरक्षण को लेकर सामाजिक कार्यकर्ता मनोज जरांगे ने अब अल्टीमेटम भी जारी कर दिया है। जरांगे ने दो टूक शब्दों में कहा है कि अगर 24 दिसंबर तक मराठा आरक्षण की मांग को पूरा नहीं किया जाता तो वो उन नेताओं के नामों का खुलासा कर देंगे जो सालों से इसके खिलाफ है। जरांगे ने यह भी दावा किया है कि कई मराठा नेताओं ने अपने समुदाय के लिए आरक्षण का समर्थन नहीं किया। मराठों को आरक्षण नहीं देने के लिए सरकार पर 30-40 सालों से ओबीसी नेताओं का दबाव भी था। उन्होंने मांग की है कि ओबीसी की तरह मराठों को सारी सुविधाएं मिलनी चाहिए। मराठों को वो नौकरियां भी मिलनी चाहिए जो उन्हें पहले नहीं दी गई। मीडिया से बात करते हुए मनोज जरांगे ने कहा कि मराठा और ओबीसी समुदाय के लोग कुछ नेताओं के भड़काऊ बयानों से प्रभावित नहीं होंगे। जरांगे ने कहा, अगर हमें 24 दिसंबर तक आरक्षण नहीं दिया गया तो हम उन नेताओं के नामों का खुलासा कर देंगे जिन्होंने बरसों से मराठा आरक्षण को रोक कर रखा हुआ है। उधर महाराष्ट्र की एकनाथ शिंदे सरकार ने जरांगे के नेतृत्व में चल रहे विरोध प्रदर्शन के मद्देनजर मराठा समुदाय के सदस्यों को कुनबी प्रमाण पत्र देने के लिए रिपोर्ट बनाने का काम रिटायर्ड जज संदीप शिंदे को दे दिया है। ये समिति इस पर रिपोर्ट पेश करेगी कि मराठा समुदाय को कुनबी प्रमाण पत्र दिया जाए या फिर नहीं। आपको बता दें कि जरांगे की मांगों ने मराठों को कुनबी प्रमाण पत्र दिया जाना भी शामिल है ताकि उन्हें ओबीसी श्रेणी के तहत आरक्षण मिल सके। उधर महाराष्ट्र के मंत्री और Ajit Pawar गुट के नेता छगन भुजबल ने मराठों को आरक्षण देने के लिए बैकडोर के लिए किए जा रहे प्रयासों का भी विरोध किया। हिंसा और दबाव की रणनीति किसी भी सूरत में बर्दाश्त नहीं की जाएगी। इस मामले में जरांगे कह चुके हैं कि मराठों को आरक्षण देने से ओबीसी समुदाय को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। उनका आरोप है कि सिर्फ ओबीसी समुदाय को भड़काने के लिए कुछ नेता इस तरह की बयानबाजी कर रहे हैं। db live ki report.